मुईस दोरान बदायूद से सपा निता और गडबंदन प्रतियाशी धर्मेंदर यादल से ब्यूरो चीफ ने खास बाच्वित किया है प्रण मंत्री मुदी का वरांसी में नामांकन है वो नामांकन करने जारें इसके पहले बड़ा रोटसू कर रहे हैं और जीस तरह से तमाम बाते आ रहे हैं कि वो महौल बनाने की कोशिस है उनके इंटर्व्यू को लेकर भी तमाम सवाल उट रहे हैं तो कही न कही लगता है कि जिस तरह से आप लोग कहते हैं कि ये प्रण मंत्री नहीं प्रचार मंत्री हैं तो ये क्या जश्टिफाई करता है आपकी बातों को और ये अब वो चाय जो स्टेंट करें अब जनता समझ चुकी है और जनता जूट बोलने वालों को मौका दुवारा नहीं देगी तर तीन चरणों का जो मद्दान हुआ है 26 सीटों मद्दान हुआ है उसमें क्या मानते हैं सीटे आप लोगों की गड़बंदन की हो सकती है मुझे यकिन है सभी की सब सीटे हम लोगों जीतेंगे बड़े बोटों जीतेंगे और अब तो ये घटना हैं हमारे अपनी लोग सुवा में बोटें की समय मंत्री मौजुद थे वो आप समने चापा मारा उनकी गारी भी पकड़ी गई और यही नहीं आज हमारे संबल जिले में जो हमारी सिग्मेंट एक गुर्णोर पड़ती है उसके जो स्टॉंग रूंग है उसका ताला टूटा मिला आयो उसके सिकायत की हम लोगों ने तो आप तो यह आने जाने क्या क्या हथकांड़ी अपनाएंगे लेकिन आप करें कुछ भी जन्ता फैसला ले चुकी बिल्कुल एबियम के स्टॉंग रूंग का ताला टूटा गया तूटा मिला सील सील टूटी मिली और इबात पूरी मीडिया में आचुकी है हमारी पार्टी का प्रिजन्द मंडल आयो में गया है और इस तरह की घटनाएं हो रहेंगे मैं समस्तों आप कुछ भी यह करेंगे जन्ता भी इनकी सुनने वाली नहीं तो शांता धर्मेंद यादों का कहना है कि जिस तरह से भाजजन्ता पार्टी जीतने के लिए जो तमाम ऐसे खेलने वो कर रही है जीतने के लिए तमाम हत कंडे अपना रही है लेकिन गडबंधन की जो लहर है वो कहीं न कहीं रुकने वाली नहीं है कैमरामेन रोहित के साथ राजवी सिंग हिंदी खबर करनोज